थिसलूनीकियों के नाम पॉलुस प्रेरित की दूसरी पत्री अध्याए एक पॉलुस और सिल्वानुस और तीमूथियोस की ओर से थिसलूनीकियों की कलीसिया के नाम चो हमारे पिता परमेश्वर और प्रभू यिशु मसी में है हे भाईयो, तुम्हारे विशे में हमें हर समय परमेश्वर का धन्यवात करना चाहिए और ये उचित भी है, इसलिए कि तुम्हारा विश्वास बहुत बढ़ता जाता है और तुम सब का प्रेम आपस में बहुत ही होता जाता है यहां तक कि हम आप परमेश्वर की कलीसिया में तुम्हारे विशय गहमंड करते हैं कि जितने उपद्रव और कलेश तुम सहते हो उन सब में तुम्हारा धीरच और विश्वास प्रकट होता है ये परमेश्वर के सच्चे नियाय का सपस्ट प्रमाण है कि तुम परमेश्वर के राच के योगेट है हो, जिसके लिए तुम दुख भी उठाते हो, क्योंकि परमेश्वर के निकट ये न्याय है, कि जो तुम्हें क्लेश देते हैं, उन्हें बदले में क्लेश दें, और तुम्हें जो क्लेश पाते हो, हमारे साथ चैन दे, उस समय ज को नहीं पहचानते और हमारे प्रभु यिशु के सु समाचार को नहीं मानते उनसे पल्टा लेगा वे प्रभु के सामने से और उसकी शक्ति के तेज से दूर होकर अनन्त विनाश का तंड पाएंगे यह उस दिन होगा जब वो अपने पवित्र लोगों में महिमा पाने और सब विश्वास करने वालों में आश्चरे का कारण होने को आएगा क्योंकि तुमने हमारी गवाही की प्रती दिखी इसी लिए हम सदा तुम्हारे निमित प्रार्थना भी करते हैं कि हमारा परमेश्वर तुम्हें इस बुलाहट के योग के समझे और भलाई की हर एक इच्छा और विश्वास के हर एक काम को सामर्थ सहित पूरा करे कि हमारे परमेश्वर और प्रभु येश्व मसीख के अनुग्रह के अनुसार हमारे प्रभु येश्व का नाम तुम में महिमा पाए और तुम उसमें अध्याय दो हे भाईयों हम अपने प्रभु येश्व मसीख के आने और उसके पास अपने इकठे होने के विशय में तुमसे विनिती करते हैं कि किसी आत्मा या वचन या पत्त्री के द्वारा छोकी मानू हमारी ओर से हो ये समझ कर कि प्रभु का दिन आ पहुचा है तुम्हारा मन अचानक अस्थिर ना हो जाए और ना तुम खबराओ किसी रीती से किसी के धोके में ना आना क्योंकि वो दिन ना आएगा जब तक धर्म का त्याग न हो ले और वो पाप का पुरुष अर्थात विनाश का पुत्र प्रगट न हो जो विरोध करता है और हर एक से जो परमेश्वर या पूज कहलाता है अपने आपको बड़ा ठहराता है यहां तक कि वो परमेश्वर के मंदिर में बैठ कर अपने आपको परमेश्वर प्रगट करता है क्या तुम्हें स्मरण नहीं कि जब मैं तुम्हारे यहां था तो तुमसे ये बाते कहा करता था और अब तुम उस वस्तु को जानते हो जो उसे रोक रही है कि वो अपने ही समय में प्रकट हो क्योंकि अधर्म का भेद अभी कार्य करता जाता है पर अभी एक रोकने वाला है और जब तक वो दूर ना हो जाए वो रोके रहेगा तब वो अधर्मी प्रकट होगा जिसे प्रभु यिशु अपने मूँ की फूँक से मार डालेगा और अपने आगमन के तेज से भस्म करेगा उस अधर्मी का आना शैतान के कारे के अनुसार सब प्रकार के जूठी सामर्थ और चिन्न और अदभुद काम के साथ और ना शोने वालों के लिए अधर्म के सब प्रकार के दोखे के साथ होगा क्योंकि उन्होंने सत्य के प्रेम को ग्रहन नहीं किया जिससे उनका उधार होता और इसी कारंग परमेश्वर उनमें एक भटका देने वाली सामर्थ को भेजेगा ताकि वे जूट की प्रतीती करें और जितने लोग सत्य की प्रतीती नहीं करतें वरण धर्म से प्रसंद होते हैं सब उधंड पाएं पर हे भाईयो और प्रभु के प्रिय लोगों चाहिए कि हम तुम्हारे विशय में सदा परमेश्वर का धन्यवाद करते रहें कि परमेश्वर ने आदी से तुम्हें चुन लिया कि आत्मा के द्वारा पवित्र बनकर और सत्य की प्रतीती करके उध्धार पाओ जिसके लिए उसने तुम्हें हमारे सुसमाचार के द्वारा बुलाया कि तुम हमारे प्रभु येश्व मसीह की महिमा को राप्त करो इसलिए है भाईयों स्थिर रहो और जो जो बाते तुमने क्या वचन क्या पत्र द्वारा हमसे सीखी हैं उन्हें थामे रहो हमारा प्रभु यिशु मसीह आप ही और हमारा पिता परमेश्वत जिसने हम से प्रेम रखा और अनुग्रह से अनन्त शान्ती और उत्तम आशा दी है तुम्हारे मनों में शान्ती दे और तुम्हें हर एक अच्छे काम और वचन में द्रिड करे अध्यायती निदान, हे भाईयों, हमारे लिए प्रार्थना किया करो कि प्रभु का वचन ऐसा शीखर मिले और महिमा पाए जैसा तुम में हुआ और हम टेड़े और दुष्ट मनुष्यों से बचे रहें क्योंकि हर एक में विश्वास नहीं परंत प्रभु सच्चा है, वो तुम्हें दृड़ता से स्थिर करेगा और उस दुष्ट से सुरक्षित रखेगा और हमें प्रभु में तुम्हारे उपर भरोसा है कि जो जो आज्या हम तुम्हें देते हैं उन्हें तुम मानते हो और मानते भी रहोगे परमेश्वर के प्रेम और मसीह के धीरच की ओर प्रभु तुम्हारे मन की अगुआई करे हे भाईयों हम तुम्हे अपने प्रभु येशु मसीह के नाम से आक्या देते हैं कि हर एक ऐसे भाई से अलग रहो जो अनुचित चाल चलता और जो शिक्षा उसने हम से पाई उसके अनुसार नहीं करता क्योंकि तुम आप जानते हो कि किस रीती से हमारी से चाल चलनी चाहिए हम तुम्हारे बीच में अनुचित चाल ना चलें हमने किसी की रूटी सेंत में ना खाई पर परिश्रम और कश्ट से रात दिन काम धंदा करते थे कि तुम में से किसी पर भार ना हो ये नहीं कि हमें अधिकार नहीं पर इसलिए कि अपने आप को तुम्हारे लिए आदर्श ठहराएं कि तुम हमारी सी चाल चलें जब हम तुम्हारे यहां थे, तब भी यह आग्या तुम्हें देते थे, कि यदि कोई काम करना ना चाहे, तो खाने भी ना पो, हम सुनते हैं कि कितने लोग तुम्हारे बीच में अनुचित चाल चलते हैं, और कुछ काम नहीं करते हैं, पर औरों के काम में हाथ डाला करते है ऐसों को हम प्रभु यिशु मसीह में आक्या देते और समझाते हैं कि चुप चाप काम करके अपनी ही रूटी खाया करें और तुम हे भाईयो भलाई करने में हियाव न छोड़ो यदि कोई हमारी इस पत्री की बात को न माने तो उस पर द्रिष्टी रखो और उसकी संगति न करो जिससे वो लजजित हो तो भी उसे बैरी मत समझो पर भाई जानकर चिताओ अब प्रभु जो शान्ती का सोता है आप ही तुम्हें सदा और हर प्रकार से शान्ती दे प्रभु तुम सब के साथ रहे मैं पॉलोस अपने हाथ से नमस्कार लिखता हूँ हर पत्री में मेरा यही चिन्ह है मैं इसी प्रकार से लिखता हूँ हमारे प्रभु यिशु मसीह का अनूक्रह तुम सब पर होता रहे कि बादेे शान्ती के साथ कि विखता हूँ ये जादा। ये विखता लिखता हूँ सब्से प्रभु